जय हिंद एंड स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Agniveer Online में। तो जैसे कि बच्चों, ये साल ख़त्म होने वाला है, अब कोई हमारी भर्ती नहीं आने वाली है अग्निवीर आर्मी एयरफोर्स नेवी की, और जो बच्चे पहले भर्ती निकाल चुके हैं उनके अभी पहले बैच भी पास आउट हो चुके हैं आर्मी, एयरफोर्स और नेवी तीनों में से। तो उनमें से ही कुछ बच्चे हमारे पास आए थे, उन्होंने अपना एक्सपीरियंस हमारे को शेयर करा है, तो वही एक्सपीरियंस हम आज इस वीडियो में डिस्कस भी करने वाले हैं। जी हाँ, Agniveer Army training में क्या-क्या चीज़ें ध्यान देने वाली थी, ट्रेनिंग के दौरान क्या-क्या चीज़ें सिखाई गई हैं, वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेक श्योर करें आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमारे बाकी वीडियोस को भी लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज का वीडियो। तो सबसे पहले ट्रेनिंग में क्या हुआ था उससे पहले ये जान लें कि ट्रेनिंग में जो करिकुलम डिसाइड करा गया इंडियन आर्मी द्वारा वो क्या है। ट्रेनिंग का करिकुलम कुछ इस प्रकार है कि जो स्टार्टिंग के दस वीक्स होंगे, राइट, वो आपके बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग होंगे। बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग में आपकी वो सभी चीज़ें आती हैं जो कि एक सोल्जर को आनी चाहिए, राइट। और उसके बाद है फिर इक्कीस वीक्स का आपका advance military training. Advance military training में क्या होता है, जैसे बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग में एक फ़ौजी वो सब चीज़ें सीखेंगे जो जो एक फ़ौजी को आनी चाहिए, जैसे कि बंदूक हर फौजी को चलानी आनी चाहिए, उसको ठीक करना आना चाहिए, बैटल क्राफ्ट उसको आना चाहिए, मैप उसको पढ़ना आना चाहिए। तो वो सब चीज़ें हर फौजी को जो कि आनी ही चाहिए वो बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग में कवर होने वाली हैं। और जो एडवांस मिलिट्री ट्रेनिंग है उसमें उनके ट्रेड वाइज उनको जो काम सौंपे गए हैं, लेट से अगर कोई आर्मर्ड के लिए, कोई टैंक वाली रेजिमेंट के लिए गया हुआ है, तो जो एडवांस मिलिट्री ट्रेनिंग करेगा वो बंदा वो आपका टैंक्स के ऊपर करेगा, राइट। तो ऐसे इसको डिवाइड करा गया है, राइट। अब जैसे यहाँ नीचे हम पढ़ सकते हैं, after a compressed training program of six months, the second round of training will be held at army regiments, air force squadrons and naval establishments. ठीक है, तो यहाँ पे भी इन्होंने यही कहा है कि जब दस वीक की बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग हो जाएगी जो कि एक सेंटर में होगी, उसके बाद जो इक्कीस वीक्स की ट्रेनिंग होगी वो कि वो आपके रेजिमेंटल सेंटर्स में जाके होगी। जब आप अटैच हो जाओगे किसी रेजिमेंट से, वहाँ जाके आपका एडवांस मिलिट्री ट्रेनिंग होने वाला है, करेक्ट है। तो अब बात करते हैं कि क्या किस किस चीज़ों पे फोकस करा गया है इंडियन आर्मी अग्निवीर की ट्रेनिंग के दौरान। तो जिन चीज़ों पे फोकस है वो है फिजिकल फिटनेस, जो कि बिल्कुल एक जवान में होनी ही चाहिए, फायरिंग कैपेबिलिटीज़ की, अगर आप इन्फेंट्री के पार्ट हो तो डेफिनेटली ये सब चीज़ें, फायरिंग तो आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए, साथ ही साथ वेपन हैंडलिंग भी आपका बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। अगर आप जीडी के लिए गए हुए हैं या आप क्लर्क के लिए भी गए हुए हैं तो ये सब चीज़ें आपकी अच्छी होनी चाहिए। आईटी एंड इंग्लिश लैंग्वेज आपका मोर ओवर जो टेक्निकल एंट्रीज़ और क्लर्क एंट्रीज़ है उनमें ज़्यादा फोकस दिया हुआ है। इसके अलावा साइबर सिक्योरिटी, कॉम्बैट स्ट्रैटेजीज़, ये सब चीज़ें भी इसके ऊपर भी फोकस करा गया है ट्रेनिंग के दौरान। तो आने वाली स्लाइड में हम डिस्कस करेंगे कि जैसे फिजिकल फिटनेस है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ों के ऊपर ध्यान दिया गया है, वो हम अब अगली स्लाइड में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है।
तो जब बात करता हूँ मैं फिजिकल फिटनेस की, तो फिजिकल फिटनेस में आपकी बीपीटी, जिसको कि बीपीटी बोलते हैं कि जो सुबह उठ के आपका रनिंग होता है फुल बैटल लोड के साथ, राइट, और उसमें आपको एक टाइम लिमिट दिया होता है, उसमें आपको एक्स नंबर ऑफ अमाउंट दौड़ना होता है। लेट से आपको सोलह सौ मीटर आपको मान लीजिए साढ़े पाँच मिनट में दौड़ना है, तो ऐसे एक टाइम सेट होता है, बट उसमें आपको फुल बैटल लोड के साथ दौड़ना होता है। उसके अलावा क्रॉस कंट्री में भी आपको जो आपकी कंपनीज होंगी उसमें क्रॉस कंट्री इंटर रेजिमेंट होती हैं, उसमें आपको भाग देना होगा। आपको रेजिमेंट स्पोर्ट स्पोर्ट्स टीम में भी आप पार्ट ले सकते हैं, जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं इस पिक्चर में, यहाँ पे जो रेजिमेंट की फुटबॉल टीम है इन्होंने चैंपियनशिप जीती है। तो ऐसे इंटर रेजिमेंटल स्पोर्ट्स होते रहते हैं, उसमें भी आपका इंटेलिजेंस होगा। इसके अलावा स्विमिंग स्पोर्ट्स और हॉर्स राइडिंग जैसी कई सारी फर्दर एक्टिविटीज़ है जिसमें कि आप पार्टिसिपेट करेंगे। तो ये सब चीज़ें आपकी फिटनेस बनाए रखेगा और इन सब चीज़ों पे ही इंडियन आर्मी फोकस कर रही है फ़िलहाल। बात करें फायरिंग में, फायरिंग में आपको क्लोज रेंज फायरिंग, जो कि आपको बिल्कुल नज़दीक से फायरिंग होती है, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये जो कि पिस्टल की मदद से होती है, तो वो आपको कराई जाएगी। लॉन्ग रेंज फायरिंग जिसमें कि आप राइफल्स यूज़ करेंगे, स्नाइपर्स यूज़ करेंगे, जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, वो आपको कराया जाएगा। नाइट फायर मतलब रात को जो फायरिंग होती है वो आपको सिखाई जाने वाली है। और लैंड क्राफ्ट, लैंड क्राफ्ट मतलब फायरिंग के दौरान आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना होता है, जैसे इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि ये बंदा मैप पढ़ रहा है, तो ये सब चीज़ें आपको फायरिंग करने के दौरान पता होनी चाहिए ताकि आप बिल्कुल सही जगह पे फायर कर सकें और एक्यूरेसी के साथ फायर कर सकें। तो फायरिंग में आपकी ये सब चीज़ें कवर होने वाली है। अब बात करते हैं वेपन हैंडलिंग की, राइट। अब देखिए वेपन हैंडलिंग इसीलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इंडियन आर्मी के पास बहुत सारे वेपन्स हैं, बहुत सारे मॉडर्न वेपन्स हैं जो कि एक सैनिक को यूज़ करना आना चाहिए, जो कि उसके बटालियन में यूज़ होती हैं। तो मेजरली इनमें राइफल्स देखा जाए तो इंसास है, A K forty seven, M four one six carbine थोड़ा एडवांस यूनिट्स के लिए हो गई है। तो ये सब बंदूकें आपको वो लोग हैंडल करना सिखाएंगे कि इसमें कैसे इसको ठीक करना है, राइट, इसको इसकी कैसे मरम्मत करी जानी है अगर ये ख़राब भी हो जाए, अगर कटक जाए, तो ये सब चीज़ें आपको इसमें सिखाया जाएगा। पिस्टल की बात करें तो नाइन एम एम की जो बरेटा होती है उसके साथ आपकी ट्रेनिंग होती है। अब बिग आर्म्स में आता है आपका R P G, R else. ये मेजरली इन्फेंट्री का, जो इन्फेंट्री वाले होते हैं वो R P G, R L जैसे बड़े आर्म्स पे हैंडल करते हैं, और जो लोग आर्मर्ड रेजिमेंट में जाएंगे या आर्टिलरी में जाएंगे वो लोग उस अकॉर्डिंग गन्स को यूज़ करेंगे। तो इस अकॉर्डिंग आपके बड़े आर्म्स एंड एमुनिशंस पे आप काम करने वाले हैं, राइट। अब है अनआर्म्ड कॉम्बैट, बिना शस्त्र के लड़ाई कैसे करी जाती है, उसके ऊपर भी अब मिलिट्री बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है, क्योंकि आजकल देखा जाए वैसे तो बहुत मुश्किल रेयर है कि अनआर्म्ड कॉम्बैट हो, बट अगर ऐसे कंडीशन आ जाए तो उसमें आपको कैसे परफॉर्म करना है उसके ऊपर भी मिलिट्री खासा ध्यान दे रही है।
और last but not the least bomb and explosive. आजकल के टाइम पे जैसे कि आप जानते हैं कि नेशनल थ्रेट भी है, इंटरनेशनल थ्रेट्स भी है। तो नेशनल थ्रेट्स में आते हैं आपके बॉम्ब्स एंड एक्सप्लोजिव, कि अगर कोई कहीं पे बॉम्ब प्लांट हो जाए या एक्सप्लोजिव आपकी माइंड फील्ड में लगा हुआ है तो आप उसको कैसे डिटोनेट करेंगे, उन सब चीज़ों की पढ़ाई भी आपको दी जाएगी। देखिए, ये सब चीज़ें जो आपको सिखाई दी जाएगी, वैसे भी सरकार फोकस कर रही है कि अग्निवीर अपने टेन्योर के बाद भी सोशल एक्टिविटीज़ में इंडल्ज रहे। तो आप इन सब चीज़ें, सीखी हुई चीज़ों को आगे अपनी किसी जॉब के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास कोई गन है तो आप किसी के बॉडीगार्ड बन सकते हो, या बात करें फिजिकल फिटनेस, अगर हम पीछे देखें तो अगर आप फिजिकली फिट हैं तो आप किसी के बॉडीगार्ड भी बन सकते हैं, ट्रेनर भी बन सकते हैं, या कोई स्पोर्ट्स भी खेल सकते हैं। तो जो भी चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी वो आपकी आफ्टर लाइफ के लिए आपको डेफिनेटली हेल्प करने वाली हैं, राइट। चलते हैं अपने आगे। जाने से पहले हम बात करेंगे कि Agniveer Online एक साइट है हमारी, जिसमें कि हम आपको e books, books, model paper जैसे कई सारे रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं, जिसकी मदद से कि आप अपने अग्निवीर बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। तो मेक श्योर करें एक, एक बार आप हमारी साइट को विजिट ज़रूर करें। तो बढ़ते हैं आगे, अब बात करते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की। अब देखिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आजकल इसीलिए बहुत ज़रूरी है इंडियन आर्मी में, क्योंकि जो आगे अभी जो लड़ाइयाँ होती हैं उसमें सोल्जर्स को टेक्निकली साउंड होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो हमारा अब वेपन सिस्टम है वो भी बहुत मैकेनिकली मशीनरी उसकी बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुकी है। तो सोल्जर को IT में चीज़ें आना बहुत ज़रूरी है। अब जो बच्चे बहुत ही ज़्यादा एडवांस होंगे उनको कोडिंग सिखाएगी इंडियन आर्मी, उन्हें इन्वेंट्री मैनेजमेंट जो कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से जो माइक्रोसॉफ्ट के टूल्स होते हैं उनको चलाना सिखाएगी। ये मेजरली उनके लिए होगा जैसे क्लेरिकल वाले बच्चों के लिए जो कि कंप्यूटर पे ज़्यादा बैठेंगे। डेटा एंट्री, ये भी क्लेरिकल वाली जॉब है। Hacking and cyber security and network security, जो बच्चे IT field में बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे उन्हें इंटेलिजेंस यूनिट अपने में अब्जॉर्व कर लेगी और वहाँ पे इन सब चीज़ों का ज़्यादा यूज़ होता है, राइट। अब चलते हैं last but not the least, अंग्रेज़ी भाषा। देखो, अंग्रेज़ी भाषा में अभी इंडियन आर्मी उतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रही है क्योंकि उतना इंटरेक्शन होता नहीं है इंडियन आर्मी का किसी और यूनिट से इतने बड़े पैमाने पे कि आपको सभी को ये सिखाना पड़ जाए। बट स्टिल आपको कम्युनिकेशन स्किल्स आपके होने चाहिए ताकि आप अपने सीनियर लीडर्स हैं या कोई डेलीगेट्स आपकी यूनिट में आते हैं तो आप उनसे अंग्रेज़ी में कम से कम बात कर सके। उस चीज़ के लिए कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर काम करा जा रहा है। और साथ ही में अब क्या हो रहा है, जैसे जैसे अब हमारी जो इंडियन आर्मी है वो और कंट्रीज की आर्मी के साथ भी इंटरेक्ट करती है, उनके साथ युद्ध अभ्यास करती है, तो उसमें भी आपका स्किल सेट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप दूसरी कंट्री के सोल्जर के साथ चीज़ें शेयर कर पाएंगे, उससे उसकी बातों को समझ पाएंगे। तो उसके लिए कम्युनिकेशन स्किल्स होना बहुत ज़रूरी है। और बेसिक रिटन और वर्बल इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि आजकल क्या होता है, जो पढ़ाई होती है, पढ़ाई आपका इंग्लिश में और हिंदी दोनों में होती है, राइट। और बहुत सारी बुक्स ऐसी होती हैं जो कि अंग्रेज़ी में ही लिखी गई हैं, तो उसमें आपके लिए स्पेशली तो हिंदी करेंगे नहीं, तो उसमें बेसिकली आपको रिटर्न और वर्बल आना चाहिए, इस वजह से इस चीज़ को इंकलकेट करा गया है। तो ये सब चीज़ें आप अपनी इंडियन आर्मी की ट्रेनिंग के दौरान सीखने वाले हो। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम चैनल को भी ज़रूर फॉलो करें। जय हिंद।